दो मित्र और बालू दो दोस्त एक गने जंगल से गुजर रहे थे जब उन्होंने देखा कि एक बालू उनकी तरफ आ रहा है तो उन में से एक शीक रही उन्चे व्रिक्ष पर चड़ गया और चुप गया परंतु दूसरा दोस्त कुछ समझ नहीं पा रहाता कि क्या करे वह असाहाय से कड़ा रह गया तब उसे अपनी पाच्छाला का एक सबक याद आया कि बालू मरे हुए आदमी का शिकार नहीं करते वह बिलकुल एक मृत्व व्यक्ति की भांती तर्ती पर सास रोक कर सीधा लेट गया बालू उसके पास आया और उससे सोंग कर चला गया तोड़ी देर बाद उसका मित्र पेट से उतर कर आया और उससे पूछने लगा मित्र बालू ने थुमारे कान में क्या पुद्बुधाया उसने उतर दिया बालू ने कहा कि संकट की कड़ी में जो बाग जाये वह सच्छा मित्र नहीं होता